हाँ जी बच्चों, तो अब हम पढ़ने जा रहे हैं कि BOP Equilibrium में कब होता है और BOP Disequilibrium में कब होता है। बच्चों, BOP Equilibrium में तब होता है जब <clears throat> current account plus capital account plus error and omission zero के इक्वल होते हैं, ठीक है। और हमने ये भी पढ़ा था ना, ऑफिशियल रिजर्व्स ट्रांजैक्शन क्या करते हैं, हेल्प करते हैं इसको कि क्या करने में, बैलेंसिंग करने के अंदर। बट यहाँ पर हम पढ़ रहे हैं Equilibrium में कब होता है वो। Equilibrium में तब होता है, जल्दी से बोलिए, when current account plus capital account plus error and omission अगर हैं तो वो 0 के इक्वल हो तो वो Equilibrium में है, और अगर वो 0 के इक्वल नहीं है that means there is disequilibrium in <coughs> BOP। बच्चों, BOP सरप्लस में कब होता है? जब current account plus capital account का जो बैलेंस होता है वो पॉजिटिव फिगर आता है तो हमारा BOP सरप्लस में होता है, ठीक है। और अगर BOP, BOP डेफिसिट में कब होता है? अगर करंट और Capital account का जो बैलेंसिंग फिगर है वो नेगेटिव में आए तो हमारा BOP डेफिसिट में होता है, ठीक है। और इस बैलेंस, अ, सरप्लस और डेफिसिट को ठीक करने के लिए हमने पढ़ा था ऑफिशियल रिजर्व ट्रांजैक्शंस का यूज किया जाता है, एकोमोडेटिंग ट्रांजैक्शंस कहलाती हैं वो, उसका यूज किया जाता है और BOP हमारा क्या हो जाता है, बैलेंस हो जाता है। बच्चों, तो बात आई ये सरप्लस, ये डेफिसिट, ये क्यों होता है, क्या रीजन है इसके पीछे? हम्म, बच्चों, एक आगे बढ़ने से पहले एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज बताने जा रही हूँ। BOP सरप्लस को इजी लैंग्वेज में मैं तुम्हें बताने जा रही हूँ। BOP सरप्लस का मतलब क्या हुआ कि हमारी कंट्री में जो इनफ्लोज है ना वो ज्यादा हैं और आउटफ्लोज कम है। फॉरेक्स ज्यादा आ रहा है किसी भी रीजन की वजह से, चाहे Current account में चाहे Capital account में, ठीक है, वो ज्यादा आ रहा है, आउटफ्लो कम है। बट डेफिसिट कब होता है? जब आउटफ्लो ज्यादा है और इनफ्लो कम होता है। इसी बेसिस पे हम इसके कॉजेज पढ़ने जा रहे हैं। तो कॉजेज में सबसे पहले हम चार बेसिस पे पढ़ेंगे कॉजेज को। पहला है ECONOMIC FACTORS। ECONOMIC FACTORS में पहला आया ह्यूज डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर। बच्चों, हमारी क्या है? डेवलपिंग इकोनॉमी। हमारी इस डेवलपिंग इकोनॉमी के अंदर बहुत सारी टाइप की डेवलपमेंट्स होती हैं, तो हमें बाहर से ना बहुत सारा सामान मंगवाना पड़ता है। तो जब हम बाहर से सामान मंगवाएँगे, इंपोर्ट होगी सामान की, तो जब इंपोर्ट होता है सामान तो क्या होता है, Disequilibrium क्रिएट होता है, बिकॉज इंपोर्ट ज्यादा है, एक्सपोर्ट कम है। फर्स्ट पॉइंट क्लियर हुआ।
दूसरा है बिजनेस साइकिल्स। बच्चों अगर बिजनेस साइकिल्स हो, बूम है, रिसेशन है, डिप्रेशन है, रिकवरी है, लाइक दिस, हमारी साइकिल्स इस टाइप से चलती है ना, बिजनेस साइकिल कहलाती है। ये ऊपर वाला जो होता है ये पीक, ये बूम कहलाता है। हमारी सारी एक्टिविटीज बहुत अच्छी होती हैं इसके अंदर। नीचे वाला डिप्रेशन कहलाता है। डिप्रेशन से बूम की तरफ रिकवरी, और बूम से दोबारा से डिप्रेशन की तरफ जाएं तो रिसेशन होता है। ओके, तो बच्चों ये जब बूम, रिसेशन, डिप्रेशन, रिकवरी होते हैं तो हमारी इकोनॉमिक एक्टिविटी अफेक्ट होती है। कैसे? बूम है तो बहुत अच्छा चल रहा है सब कुछ, बहुत अच्छी प्रोडक्शन हो रही है, हम एक्सपोर्ट करना स्टार्ट करते हैं, तो बूम के टाइम पे एक्सपोर्ट्स बढ़ जाती हैं, disequilibrium आ जाता है। ठीक है, अब डिप्रेशन है, भैया कुछ बन ही नहीं रहा, क्या करें अब, तो इस टाइम पे हमें सामान की जरूरत पड़ती है। ठीक है, तो उस टाइम पे हमें इंपोर्ट करनी पड़ती हैं। तो बिजनेस साइकिल्स भी क्या करती हैं, हमारी इकोनॉमी में क्या लेकर आती हैं, disequilibrium लेकर आती हैं BOP के अंदर। फिर आया हाई रेट ऑफ इन्फ्लेशन। अगर हमारी कंट्री के अंदर इन्फ्लेशन रेट हाई है तो हम क्या करेंगे, उस कंट्री से सामान मंगवाएंगे जहां पे वो सस्ता मिल रहा है। एग्जाम्पल लेते हैं इसके अंदर बहुत अच्छा टॉयज का। बच्चों हमारी कंट्री के अंदर टॉयज जब प्रोड्यूस होते हैं तो वो महंगे मिलते हैं मार्केट के अंदर, तो हमारी कंट्री वाले क्या करते हैं, टॉयज को ना चाइना से मंगवाते हैं। इंपोर्ट्स बढ़ी, इंपोर्ट बढ़ी तो disequilibrium क्रिएट हुआ। तीन फैक्टर हो गए इकोनॉमी के अंदर, पहला huge development expenditure, second one business cycle, third one high rate of inflation. Then आया डेवलपमेंट ऑफ इंपोर्ट सब्सटीट्यूट्स। पहले क्या था, हम जो सामान मंगवा रहे थे, इंपोर्ट कर रहे थे, अब हमने क्या किया, उसी इंपोर्टेड सामान की जगह पर हमने कोई रिप्लेसमेंट बना ली इंडिया के अंदर ही, अपनी ही कंट्री के अंदर, जिससे क्या हुआ, हमारे इंपोर्ट कम हो गए, सरप्लस हो गया। सरप्लस है चाहे डेफिसिट है, disequilibrium तो है ही ना। बात समझे, जो चीज इंपोर्ट हो रही थी वो हमारे यहाँ पर बनने लग गई अब, तो अब हमें इंपोर्ट की जरूरत नहीं है उस पर्टिकुलर चीज की, तो इंपोर्ट्स कम होंगी और इंपोर्ट्स कम होंगी तो disequilibrium आएगा। देन आया change in cost structure of trading partners. अगर सपोज दो फर्म्स हैं, ए बी या सी, कितने भी लगा लो, एक ऐसी टेक्नोलॉजी की डेवलपमेंट हुई कि इनकी ना कॉस्ट बहुत कम आ गई, कॉस्ट फॉल हो गई।
<clears throat> कॉस्ट गिरने से इन्होंने बहुत सारा सामान बनाया और एक्सपोर्ट्स राइज हो गई, क्योंकि हमारी कंट्री के अंदर उसकी नहीं है, उसकी इतनी ज़्यादा ज़रूरत, तो उन्होंने उसको एक्सपोर्ट करना स्टार्ट कर दिया। अब एक्सपोर्ट किया तो ऑब्वियसली फिर से वो BOP को इम्पैक्ट करेगा, तो और हमारे BOP के अंदर क्या आ गया, disequilibrium. तो ये सारे ECONOMIC FACTORS थे। फिर हम पढ़ रहे हैं, हमने तीन बेसिस पे पढ़ना है, मैंने फोर बोल दिया था गलती से। POLITICAL FACTORS, बच्चों पॉलिटिकल फैक्टर में पहला है पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी। बच्चों पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी का मतलब क्या है कि अगर किसी कंट्री के अंदर उसकी गवर्नमेंट स्टेबल है ही नहीं, कभी, अ, <coughs> एक गवर्नमेंट आ रही है, कभी दूसरी आ रही है, कोई एक पॉलिसी लेकर आ रही है, कोई दूसरी पॉलिसी लेकर आ रही है, तो ऐसी टाइप की कंट्री में फॉरेन इन्वेस्टमेंट नहीं आती, फॉरेन इन्वेस्टमेंट बहुत कम आती है। और फॉरेन इन्वेस्टमेंट कम आती है या नहीं आती है तो क्या होता है, उससे भी हमारा BOP का बैलेंस बिगड़ता है, disequilibrium आता है। क्लियर? दूसरा है पॉपुलिज्म पॉलिसी। बच्चों देखो क्या होता है, कई बार गवर्नमेंट ना अपने आप को बड़ा दिखाने के लिए, यार मैंने तो ये कर दिया, वो कर दिया, हम ये कर देंगे, वो कर देंगे, तो ना उस चक्कर में अपने आप को पॉपुलराइज करने के चक्कर में वो लोग कई बार इंपोर्ट ड्यूटी हटा देते हैं। यस, तो इंपोर्ट ड्यूटी हटते ही आपको पता है कि हम लोग, हमारी कंट्री के लोग बहुत सारा सामान मंगवाने लग जाएँगे। सामान मंगवाएँगे, ऑब्वियसली disequilibrium क्रिएट होगा BOP के अंदर। ठीक है, तो दो POLITICAL FACTORS हुए। देन आए SOCIAL FACTORS। सोशल फैक्टर में पहला क्या है, change in taste and preference. बच्चों देखो आपको मालूम है आज के टाइम पे बहुत सारे लोग ब्रांड कॉन्शियस हो गए हैं, तो उनको चाहिए ब्रांडेड गुड्स, और ब्रांडेड भी कौन से, जो दूसरे कंट्रीज के फॉरेन ब्रांड्स हैं। ठीक है, तो अब जब हमारा टेस्ट एंड प्रेफरेंस उसकी तरफ जाएगा तो हमें बाहर से सामान मंगवाना पड़ेगा, ज्यादा मंगवाना पड़ेगा, इंपोर्ट करना पड़ेगा, और करना पड़ेगा तो ऑब्वियसली disequilibrium क्रिएट होगा ही होगा। <clears throat> देन आया क्रॉस बॉर्डर प्रेजुडिस। बच्चों देखो अगर दो कंट्रीज हैं, एक ए है एक बी है, पहले ये एक दूसरे के साथ ट्रेड कर रहे थे, अब किसी वजह से इन दोनों के बीच में झगड़ा हो गया, वही सामान जो पहले सपोज हंड्रेड करोड़ का आ रहा था, झगड़े की वजह से ए ने बी से नहीं मंगवाया और उसने सी से मंगवाया, सी से वही सामान वन फिफ्टी करोड़ का पड़ा उसको, तो क्या हुआ, इंपोर्ट्स का बिल बढ़ गया, disequilibrium क्रिएट होगा, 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 होगा या नहीं होगा। तो SOCIAL FACTORS में क्या, change in taste and preference, and second one yes cross border prejudice. POLITICAL FACTORS क्या थे, political instability and populism policy. इससे पहले हमने क्या पढ़ा, ECONOMIC FACTORS, इसमें चार पॉइंट्स थे, क्या क्या थे, <coughs> सॉरी फाइव पॉइंट्स थे। Huge development expenditure, second one business cycle, third one high rate of inflation, fourth development of import substitutes and fifth one change in cost structure of trading partners. तो ये हमारा टॉपिक कवर हो गया। कौन से वाला? Equilibrium and disequilibrium in BOP. Thank you.